आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
क्वेश्चन में हमसे बोला गया है chemisorption involves formation of bonds between gaseous molecules और atoms and solid surface for which high energy is required. तो इसके लिए हम सबसे पहले समझ लेते हैं कि एड्जॉर्प्शन क्या होता है, देन हम Chemisorption डिस्कस करेंगे। तो एड्जॉर्प्शन एक फिनोमिनन होता है जिसमें हमारे पास एक सरफेस होता है, प्रेफरेबली मेटल होता है, जिस पे हम एड्जॉर्प्शन करवा रहे होते हैं। तो यहाँ पर हम बात करेंगे adsorption of gases on metal पे। तो एड्जॉर्प्शन में होता क्या है कि जो गैस के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो एक सॉलिड सरफेस पे, तो हमारे पास यहाँ पे ये जो होता है ये इसको हम एड्जॉर्बेंट बोलते हैं, एड्जॉर्बेंट, और जिसका एड्जॉर्प्शन हो रहा है उसका होता है उसको हम एड्जॉर्बेट बोलते हैं। ओके, तो यहाँ पे क्या होता है कि जब ये एड्जॉर्प्शन होता है तो ये जो एयर के मॉलिक्यूल्स हैं, मतलब एयर में जो गैसेस हैं उनके मॉलिक्यूल्स हैं वो इस मेटल के साथ में बॉन्ड फॉर्मेशन कर रहे होते हैं। अभी जो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है ये दो तरीके के फोर्सेस के कारण हो सकता है। जब ये bond formation van der Waals forces, सिर्फ वॉन्डरवॉल्स फोर्सेस के कारण हम देखते हैं तो ये जो, ये जो एड्जॉर्प्शन होता है इसको हम फिजिकल एड्जॉर्प्शन बोलते हैं या फिजिसॉर्प्शन बोलते हैं। और अगर यहाँ पे जो बॉन्ड्स बन रहे हैं वो केमिकल फोर्सेस के कारण बनते हैं तो हम इसको केमिकल एड्जॉर्प्शन बोलते हैं या Chemisorption बोलते हैं। तो यहाँ पे इन्होंने बोला है कि गैशियस मॉलिक्यूल्स जो हैं वो सॉलिड सरफेस पे जब उनका एड्जॉर्प्शन हो रहा होता है तो जो बॉन्ड फॉर्मेशन होता है उसके दौरान ये जो रिएक्शन होता है इसमें हाई एनर्जी की ज़रूरत होती है, हाई एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत होती है। एक्टिवेशन एनर्जी कौन सी एनर्जी होती है कि हमारे पास मान लीजिए ये एक ग्राफ है, हम उसके हेल्प से समझेंगे कि हमारे पास ये एनर्जी है यहाँ पे और यहाँ पे जो रिएक्शन प्रोसीड हो रही है वो है। ओके, तो पहले हमारे पास रिएक्शन में क्या होता है, रिएक्टेंट होता है जिसकी एनर्जी यहाँ पे है। ओके, अब उसके बाद क्या होता है कि हमें प्रोडक्ट बनाना है, तो जो प्रोडक्ट है मान लीजिए वो यहाँ पे है, तो पर यहाँ से यहाँ सीधे नहीं जाया जाता है, इस रिएक्शन के दौरान इंटरमीडिएट्स बनते हैं जो कि अनस्टेबल होते हैं प्रोडक्ट्स और रिएक्टेंट से। तो इंटरमीडिएट जो हैं उन उनका जो रिएक्शन का जो ग्राफ होता है वो कुछ इस टाइप का होता है। यहाँ पे एक इंटरमीडिएट होता है एंड इससे पास होके यहाँ पर एक से ज़्यादा इंटरमीडिएट्स भी हो सकते हैं, इंटरमीडिएट स्टेप्स, क्योंकि कोई भी रिएक्शन जो है वो एक बार में कंप्लीट नहीं होता है। मोस्ट ऑफ द रिएक्शन जो होते हैं वो स्टेप्स में कंप्लीट होते हैं। तो यहाँ पर इंटरमीडिएट का फॉर्मेशन होता है और इस इंटरमीडिएट के फॉर्मेशन के लिए हमें एनर्जी की ज़रूरत होती है और इसी एनर्जी को हम क्या बोलते हैं, एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं। तो ये एक्टिवेशन एनर्जी जो है वो हमें केमिकल बॉन्ड्स बनाने होते हैं तो उसके लिए हमें हाई एक्टिवेशन एनर्जी की ज़रूरत पड़ती है। ओके, तो ये एनर्जी जो है बेसिकली इसी को हम एक्टिवेशन एनर्जी बोलते हैं और इसी ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी के कारण ही हम केमिकल जो Chemisorption होता है उसको एक्टिवेटेड एड्सॉर्प्शन बोलते हैं, क्योंकि हमें उसमें ज़्यादा एक्टिवेशन एनर्जी चाहिए। ओके, तो इसका नाम क्या होता है? एक्टिवेटेड एड्सॉर्प्शन होता है। ऑल्दो हम केमिकल एड्सॉर्प्शन भी बोलते हैं, बट क्योंकि हाई एनर्जी है तो उसके कारण जो नाम दिया रहता है वो एक्टिवेटेड एड्सॉर्प्शन है। तो हमारा आंसर यहाँ पे सी हो जाएगा।
Class 6 से 12 से लेके NEET, I I T, JEE mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।